तो मैं बता रहा था आपको यहाँ पे total cost, average fix cost, average variable, marginal cost और एवरेज Total Cost, ये सारी टाइप की कॉस्ट का अपन ने मैथमेटिकल कैलकुलेशन देख लिया है। बहुत अच्छा, मैथमेटिकल कैलकुलेशन देख लिया है, लेकिन अपने को अभी इनके graphs ड्रॉ करने हैं। एक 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 करके graphs ड्रॉ करना है, उन graphs के पीछे का शेप समझना है कि वो शेप वैसा ही क्यों आता है, ठीक है। लेकिन मैं चाहता हूँ आप ऑब्जर्व करो और आप मुझे बताओ कि क्या-क्या हो रहा है, सीन क्या-क्या हो रहा है। आपके पास तीन ऑप्शंस हैं। ऑप्शन नंबर वन है इंक्रीज, ऑप्शन नंबर टू है डिक्रीज और ऑप्शन नंबर थ्री है सेम या फिर नो चेंज, ठीक है। एक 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 करके आपको बताना है कौन सा वाला, जिस पे मैं कर्सर पॉइंट कर रहा हूँ उस पे ऑब्जर्वेशन करो अपना, क्या हो रहा है इसके साथ, नंबर ऑफ यूनिट्स बढ़ रहे हैं उसके साथ क्या हो रहा है, इंक्रीज, डिक्रीज या सेम, क्या हो रहा है। <clears throat> बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब, ये है सेम, मतलब चेंज ही नहीं होता, बिल्कुल सही। इसका ग्राफ कुछ इस तरह से दिखता है, कंप्लीटली फिक्स कॉस्ट या टोटल फिक्स कॉस्ट, कुछ इस तरह से इसका ग्राफ दिखता है, parallel to the X axis, change ही नहीं होता, सिंपल। उसके बाद है टोटल वेरिएबल कॉस्ट, इसको ऑब्जर्व करो और बताओ क्या हो रहा है, इंक्रीज, डिक्रीज, सेम, बताओ बताओ बताओ। बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब, इंक्रीज हो रहा है, कंटिन्यूअस इंक्रीज हो रहा है, तो इसका ग्राफ अपवर्ड स्लोपिंग आएगा। देखो बिल्कुल सही, ओरिजिन से स्टार्ट होके, जीरो से स्टार्ट होके इसका ग्राफ अपवर्ड स्लोपिंग आता है। Variable cost perfect straight line नहीं आती, लेकिन <clears throat> कुछ इस तरह से दिखता है रियल लाइफ में। और Total Cost भी ऑफ कोर्स इंक्रीज ही होगा, अगर इन दोनों में से एक चीज मैंने फिक्स रखी है और एक चीज मैं इंक्रीज कर रहा हूं तो Total Cost भी इंक्रीज ही होगा, बिल्कुल सही। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल वेरिएबल कॉस्ट है ये, ये है टोटल फिक्स कॉस्ट और ये है Total Cost जो कि इन दोनों में वर्टिकल डिस्टेंस से ऐड करके आपका Total Cost बनता है। तो इन दोनों का जो वर्टिकल डिस्टेंस है, टोटल फिक्स कॉस्ट और टोटल वेरिएबल कॉस्ट, इन दोनों को वर्टिकली जब आप ऐड करते हो तब आपका Total Cost निकलता है, जो कि आप देख सकते हैं पैरेलल ही मूव कर रहा है, टोटल वेरिएबल कॉस्ट के जैसा ही मूव कर रहा है। ऐसा इसीलिए क्योंकि चेंज, ये तो चेंज ही नहीं हो रहा, चेंज क्या हो रहा है, सिर्फ ये चेंज हो रहा है। तो ये जो जिस डायरेक्शन में भी चेंज होगा उसी सेम डायरेक्शन में, उसी सेम कर्व से, कर्वेचर से तुम्हारा Total Cost भी चेंज होने वाला है, ठीक है। तो ये अपन ने इन तीनों के ग्राफ देख लिए।
आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट की। एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट की बात करते हैं। देखो ध्यान से, अभी ऑब्जर्व करो और बताओ क्या हो रहा है, इंक्रीज, डिक्रीज या सेम। ऑब्जर्व करो, ऑब्जर्व, ऑब्जर्व। बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब। ये कंटिन्यूअसली डिक्रीज ही हो रहा है, कंटिन्यूअस डिक्रीज है इसमें। इसका ग्राफ डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है, कंटिन्यूअस डिक्रीज। सबसे पहले <clears throat> सबसे पहले हाईएस्ट होता है, फर्स्ट यूनिट पे हाईएस्ट होता है। देखो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, फर्स्ट यूनिट पे हाईएस्ट था एक हजार, लेकिन जैसे जैसे आप नंबर ऑफ यूनिट्स बढ़ाते जाते हो एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट गिरता जाता है, गिरता जाता है, गिरता जाता है, गिरता जाता है एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट। ठीक है, तो कुछ इस तरह से है एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट का शेप। ओके, आवाज क्लियर नहीं है तो मेरे मतलब मेरे यहाँ पे से तो क्लियर है, आप एक बार एग्जिट होके वापस रिजॉइन हो जाओ, आपको क्लियर आ जाएगी, क्योंकि बाकी सबको क्लियर है। ठीक है, टेंशन मत लो, एग्जिट हो जाओ और वापस रिजॉइन हो जाओ। <clears throat> ये है एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट, कुछ इस तरह से इसके ग्राफ का शेप है, डाउनवर्ड स्लोपिंग, डाउनवर्ड स्लोपिंग और to the right, downward to the right, same isoquant जैसा ही होता है इसका शेप। ठीक है, आइसोक्वांट जैसा ही होता है इसका शेप, गिरता ही जाता है, गिरता ही जाता है, डिक्रीज पूरे सिनारियो में डिक्रीज ही होता रहता है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं एवरेज वेरिएबल कॉस्ट की। एवरेज वेरिएबल कॉस्ट की बात करते हैं। एवरेज वेरिएबल कॉस्ट जो है आपका, उसको ऑब्जर्व करो और बताओ क्या हो रहा है। पहले ऑब्जर्व करो और फिर बताओ क्या हो रहा है। ऑब्जर्व, ऑब्जर्व, बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब। पहले ये डिक्रीज होता है, 50 था फिर 45 हुआ, पहले डिक्रीज हुआ, उसके बाद 45 से इंक्रीज होना शुरू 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 शुरू, तो डायरेक्ट 90 पे जाके रुका है। ये है आपका एवरेज वेरिएबल कॉस्ट। इसका शेप कुछ इस तरह से होगा, इसका शेप कुछ इस तरह से होगा ग्राफ का, क्योंकि पहले ये डिक्रीज हो रहा है तो पहले ये नीचे जाएगा और उसके बाद इंक्रीज हो रहा है तो फिर उसके बाद ऊपर आएगा, कुछ इस तरह से यू जैसा इसका शेप बनेगा, यू।
ठीक है, परफेक्ट यू है या नहीं ये तो डिपेंड करता है उस, उस इंडस्ट्री पे, लेकिन U shape बनता है इन जनरल। ठीक है, ऐसा क्यों होता है इसका रीजन अपन देखते हैं। पहले ग्राफ का शेप समझ लिया, इस तरह से है यू, पहले डिक्रीज फिर इंक्रीज, ये है एवरेज वेरिएबल कॉस्ट। बहुत अच्छा, आगे है अपने पास marginal cost. Marginal cost, marginal cost में भी ऑब्जर्व करो क्या हो रहा है, ऑब्जर्व करो क्या हो रहा है। सर AFC, क्या AFC ग्राफ दिखाओ, अच्छा दिखाते दिखाते, बिल्कुल सही जवाब। Marginal cost पहले डिक्रीज हुआ, 50 से 40 पे आया, फिर वापस से इंक्रीज होना शुरू हो गया। तो पहले ये डिक्रीज हुआ, उसके बाद इंक्रीज होना शुरू हुआ। ये देख कौशल, ये देख एवरेज फिक्स कॉस्ट का कर्व। मैं नोट शेयर करता हूँ ना इसके बाद, ये लेक्चर के बाद नोट शेयर करता हूँ मैं आपको। ये है कंटिन्यूअस डिक्रीज होता है, ये U shape बनाता है एवरेज वेरिएबल कॉस्ट, और Marginal cost भी, Marginal cost भी U shape बनाता है। देखो यहाँ पे पहले गिरा, हल्का सा गिरावट आया, 50 से 40 हल्का सा गिरावट आया, और फिर जो गिर चढ़ा है भाई, कोई रोक, रोक टोक ही नहीं है इसको, चढ़ते गया चढ़ते गया चढ़ते गया, 300 तक पहुँच गया, सबसे ज्यादा, इन दोनों से भी ज्यादा है यहाँ पे, और इन सबसे ज्यादा है बेसिकली। तो इतना ज्यादा इंक्रीज आया है Marginal cost में, देख सकते हैं। ये भी U shape ही है। अगेन कोई भी आपको अगर एक U shape समझ में आ गया ना, बाकी सब अपने आप समझ में आ जाएँगे। तो लास्ट ग्राफ की बात करते हैं, वो है आपका ATC, average total cost. Average total cost की बात करते हैं, उसके ग्राफ की बात करते हैं, उसके बाद समझते हैं कि इसका शेप किस तरह से आएगा। अगेन इसमें भी ऑब्जर्व करो क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, शांति से ऑब्जर्व करो और फिर बताओ क्या हो रहा है। ऑब्जर्व, ऑब्जर्व, बिल्कुल सही, डिक्रीज तो है लेकिन बाद में इंक्रीज भी है। 161 के बाद 163 भी आया है, तो पहले डिक्रीज हुआ उसके बाद इंक्रीज भी तो हुआ, तो इसका भी ग्राफ कुछ इस तरह से दिखेगा। ये है एवरेज कॉस्ट या फिर एवरेज Total Cost, उन्होंने टी लगाना भूल गए, ठीक है। तो कुछ इस तरह से है, पहले गिरता है गिरता है गिरता है, फिर एक लो पॉइंट पे, मिनिमम पॉइंट पे आता है और उसके बाद वापस चढ़ना शुरू होता है, ठीक है। एवरेज Total Cost, ये है आपकी एवरेज Total Cost. बहुत बढ़िया।
गुड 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 गुड। अभी समझते हैं कि ऐसा क्यों होता है। ये graphs का जो U shape बना है, इन तीनों graphs का, marginal cost, average variable cost और एवरेज Total Cost या फिर एवरेज कॉस्ट बेसिकली, इन सब का U shape क्यों बना है, क्यों, ये अपने को जानना है, ठीक है, क्यों बना है इसका U shape. बहुत ही सिंपल है आंसर इसका, लेकिन उससे पहले थोड़ी रिवीजन लगती है लास्ट चैप्टर की जो अपन ने किया है वो है प्रोडक्शन चैप्टर। बहुत ही सिंपल आंसर है, लेकिन रिवाइज करना पड़ेगा अपने को। ये है आपका मार्जिनल प्रोडक्ट और एवरेज प्रोडक्ट का ग्राफ, ठीक है। सबसे पहले मार्जिनल प्रोडक्ट ड्रॉ करते हैं। एक कोई भी यू समझ गया अपने को तो बाकी सबका भी वही रीजन है, तो एक यू ही समझाता हूँ मैं आपको क्यों होता है। तो सपोज करो मैं आपको सिर्फ Marginal cost ही समझा रहा हूँ, लेकिन उसके लिए इक्विवेलेंटली मेरे को लेना पड़ेगा मार्जिनल प्रोडक्ट, मार्जिनल प्रोडक्ट मेरे को लेना पड़ेगा समझाने के लिए, ठीक है। तो मार्जिनल प्रोडक्ट जो है वो कुछ इस तरह से बिहेव करता है, पहले इंक्रीज होता है और फिर धड़ाम से डिक्रीज होना शुरू होता है। इसका रीजन क्या है, अपन ने इसका रीजन क्या देखा था? इसका रीजन है एफिशिएंसी। सिंपल, सपोज एक मशीन है, इस मशीन पे चार ही लोग काम कर रहे हैं। पहले जब एक ही इंसान काम कर रहा था तो इसकी मशीन की फुल एफिशिएंसी पे आप नहीं पहुँचे थे। फिर आप धीरे-धीरे जैसे और इंसान बढ़ाते जाते हो, मैक्सिमम फुल एफिशिएंसी तक इस मशीन को खींचते हो, तब तक हर आने वाले इनपुट की जो एफिशिएंसी है वो बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, और एक मैक्सिमम पॉइंट पे जब चार आदमी काम कर रहे हैं और चार की ही जरूरत है, तब आपकी मार्जिनल प्रोडक्ट जो है मैक्सिमम एफिशिएंसी पे होगा। लेकिन उसके बाद जब पांचवा आएगा तो उसकी एफिशिएंसी इतनी नहीं होगी, उसको जगह ही नहीं है पहली बात तो काम करने को, तो वो या तो किसी की हेल्प करेगा या बेसिकली आइडल पड़ा रहेगा, या तो किसी की हेल्प करेगा या बेसिकली आइडल पड़ा रहेगा। तो सपोज करो वो किसी की हेल्प कर रहा है, क्या ये जितना काम कर पा रहा था, इसने जब ज्वाइन किया तो इसने जितना एफिशिएंसी दिखाया, जितना मार्जिनल प्रोडक्ट में इंक्रीज दिखाया, प्रोडक्टिविटी दिखाई, क्या वही सेम प्रोडक्टिविटी इसकी है? नहीं, इसकी प्रोडक्टिविटी गिर गई है। क्यों? क्योंकि वो हेल्प करने कर रहा है, कोई नया तरीक, नया एडिशन नहीं डाल रहा है, वो एज सच वो हेल्प कर रहा है, और इन सब की एफिशिएंसी कम हो रही है दिन ब दिन, दिन ब दिन। तो जैसे जैसे आप और, और यूनिट्स लेबर के ऐड करते जाते हो, ऐड करते जाते हो वही छोटी सी मशीन पे, तो आपका जो एफिशिएंसी लेवल है वो गिरता जाता है, गिरता जाता है और गिरता ही जाता है। सेम आपका केस है मार्जिनल प्रोडक्ट। जब भी मैं एफिशिएंसी की बात कर रहा हूँ उसका मतलब है मार्जिनल प्रोडक्ट। पहले एफिशिएंसी इंक्रीज हुई क्योंकि अपन अभी तक फुल कैपेसिटी पर नहीं पहुँचे थे, उसके बाद एफिशिएंसी गिरने लगी, गिरने लगी, गिरने लगी। जब एक बार मैक्सिमम कैपेसिटी पे पहुँच गए हो आप, उसके बाद एफिशिएंसी गिरना शुरू हो जाती है। सिंपल। तो क्या था ये एफिशिएंसी वाला Logic, क्या था ये? ओके गुड, आपको वो अच्छे से समझा है तो आप अभी उस Logic को कॉस्ट कर्व में लाइए, ठीक है, कॉस्ट फंक्शन में लाइए। उस Logic को अपन यहाँ यूज करते हैं। According to the law of variable proportions, जो शॉर्ट रन का प्रोडक्शन का लॉ है, law of variable proportions, marginal product जो है आपका वो इंक्रीज होता है और एक सर्टेन पॉइंट के बाद इट डिक्रीजेस। यहाँ तक अपन ने सही में देखा है पूरा, यहाँ तक अपन ने सब कुछ देखा है अच्छे से कि मार्जिनल प्रोडक्ट जो है वो इंक्रीज होता है और उसके बाद डिक्रीज होता है, सिंपल, ठीक है। तो, तो ये Logic को अपन कॉस्ट में कैसे अप्लाई कर सकते हैं, देखो देखो देखो। This means initially to produce every extra unit of output, requirement of factor becomes less and less. क्योंकि आपकी इनिशियली एफिशिएंसी बहुत ज्यादा है, इनिशियली आपकी एफिशिएंसी बहुत ज्यादा है, तो इनिशियल स्टेजेस पे जब आप हो, सपोज आप एक यूनिट यूज कर रहे हो, एक इनपुट यूज कर रहे हो और आप पाँच आउटपुट निकाल रहे हो, जनरेट कर रहे हो। अभी आपकी मैक्सिमम एफिशिएंसी कहाँ पे पहुंचेगी, कब पहुंचेगी, मैंने बताया था चार। तो जैसे ही दूसरा वाला आया तो आपका टीम वर्क बढ़ गया, एफिशिएंसी बढ़ गई और आप ज्यादा जनरेट करने लग गए, पंद्रह यूनिट्स आप जनरेट करने लग गए। इसका मतलब एक इंसान पाँच बनाता था, दो इंसान मिलके साढ़े सात यूनिट्स बना रहे हैं, साढ़े सात यूनिट्स बना रहे हैं एक आउटपुट पर वर्कर की अगर बात करें तो। सिंपल सी बात है, इसका मतलब एफिशिएंसी इंक्रीज हो गई। जब एफिशिएंसी इंक्रीज होती है तो आपके कॉस्ट जो है वो गिरते हैं, सिंपल। आपको सेम चीज प्रोड्यूस करने के लिए कम खर्चा आएगा। फिर धीरे-धीरे जब आपकी एफिशिएंसी और बढ़ गई, अब आप 35 यूनिट्स प्रोड्यूस कर पा रहे हैं, तो आउटपुट पर वर्कर कितना है? आउटपुट पर वर्कर करीब करीब 12 के करीब करीब आता है। आउटपुट पर वर्कर 12 यूनिट्स हर एक इंसान प्रोड्यूस कर पा रहा है। पहले वो 5 कर रहा था, फिर 7.5 कर रहा था, अभी वो 12 यूनिट्स प्रोड्यूस कर रहा है हर एक इंसान। मतलब हर एक इंसान ज्यादा एफिशिएंसी दिखा रहा है। इसी का मतलब ज्यादा एफिशिएंसी दिखा रहा है तो मेरे को कॉस्ट जो है वो कम लगने वाली है, कॉस्ट जो होगी मेरी वो कम होगी, सिंपल।
जब चौथा इंसान आएगा तब आप मैक्सिमम एफिशिएंसी तक पहुँच जाओगे। सिंपल सी बात है, तो मैक्सिमम एफिशिएंसी तक आप पहुँच गए, अभी आप 60 प्रोड्यूस कर रहे हैं, 60, 60 यूनिट चारों मिलके। लेकिन जैसे ही पांचवा इंसान ज्वाइन होता है उनको ये इसका कुछ एडिशन नहीं होता है, तो ये बर्डन है कंपनी के लिए, कंपनी के लिए बर्डन का काम कर रहा है और ये एफिशिएंसी गिराने का भी काम कर रहा है। तो आप अब देख सकते हैं एफिशिएंसी यहाँ पे हो गई है 80, यहाँ पे एफिशिएंसी आउटपुट पर वर्कर अभी यहाँ पे गिर चुका है, एफिशिएंसी गिर रही है, एफिशिएंसी गिर रही है, इसका मतलब आपको बेसिकली कॉस्ट जो है वो ज्यादा लगने वाली है। जब एफिशिएंसी इंक्रीज पे है तो अपने को कॉस्ट कम लगती है, जब एफिशिएंसी डिक्रीज हो रही है तो अपने को कॉस्ट ज्यादा लगती है। रियल लाइफ में छोटा सिंपल लेमैन एग्जांपल दे सकते हैं क्या अपन इसका? हाँ दे सकते हैं, बिल्कुल दे सकते हैं। जस्ट इमेजिन, ठीक है, दिमाग से ये सारी चीज निकाल दो और मेरे सवाल का जवाब दो, ठीक है। तुम्हारी मैक्सिमम कैपेसिटी है पढ़ने की 15 मिनट एट अ स्ट्रेच, 15 मिनट तुम पढ़ लेते हो बिना इंस्टा, बिना व्हाट्सएप, बिना गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के साथ गप्पे लड़ाते हुए। 15 मिनट तुम मैक्सिमम पढ़ लेते हो, ठीक है, 15 मिनट मैक्सिमम पढ़ लेते हो। तो इन 15 मिनट में सपोज करो तुम एक पेज पढ़ लेते हो, नॉर्मल अपन स्पीड समझ के चलते हैं, एक पेज तुमको पढ़ने में 15 मिनट लग जाते हैं। ये 15 मिनट के बाद जब तुम्हारी एफिशिएंसी डिक्रीज होने लग जाती है, बिना रिफ्रेशमेंट के भी तुम कंटिन्यूअसली बैठे हो स्ट्रेच करके, तो जो तुम सेकेंड एडिशनल पेज जो पढ़ोगे तुम, उसको तुम्हें 15 मिनट नहीं लगेंगे, उसको तुम्हें 20 मिनट लगेंगे। क्यों? क्योंकि तुम्हारी एफिशिएंसी कम होते जा रही है। फिर जब तीसरा पेज जब तुम पढ़ोगे तब तक तुम फिफ्टी <clears throat> तीसरा पेज जब पढ़ोगे तो तुमको 30 मिनट्स लगेंगे वही पेज पढ़ने को, सेम अंडरस्टैंडिंग से। तो जब अपन फुल एफिशिएंसी से काम कर रहे थे तो एक पेज पढ़ने को 15 मिनट लग रहे थे, लेकिन वही सेकंड पेज जब अपन अपन ने पढ़ा तो सेकंड पेज पढ़ने में अपने को 20 मिनट लग गए, और थर्ड पेज पढ़ने तक तो अपना स्टेमिना पूरा आउट हो चुका था, 30 मिनट्स लग गए। जब फोर्थ पेज पढ़ेंगे तो शायद अपनी 3 घंटे की मूवी हो जाए, उतने में 3 घंटे लग जाए एक चौथा वाला पेज पढ़ने में।
तो ये मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, जैसे जैसे आपकी एफिशिएंसी कम होती है वैसे वैसे आपको समय ज्यादा लगता है, वही चीज करने में समय ज्यादा लगता है। और यही सेम एग्जाम्पल आप अभी प्रोडक्शन में डाल के देखो, आपको एग्जैक्ट समझ में आ जाएगा पिक्चर। जैसे जैसे आपकी एफिशिएंसी कम हो रही है, आपको समय ज्यादा लग रहा है, और समय ज्यादा लग रहा है तो बेसिकली टाइम इज मनी, तो समय ज्यादा लग रहा है तो आपका पैसा भी ज्यादा खर्च हो रहा है। तो जितनी कम एफिशिएंसी होगी उतना ज्यादा पैसा खर्चा होगा, और सिंपल सी बात है, इसीलिए अपने को U shape मिलता है। पहले अपन इंक्रीजिंग एफिशिएंसी पे अपन डिक्रीज कॉस्ट, कॉस्ट को गिराते हैं, लेकिन जैसे जैसे अपन फुल कैपेसिटी के बाद भी प्रोड्यूस करते रहते हैं तो अपने को इंक्रीजिंग कॉस्ट देखने को मिलते हैं। ये है U shape का Logic. ठीक है, क्या सबको समझा है? अपने पास सत्रह बच्चे हैं, मैं सब सत्रह बच्चों से पूछ रहा हूँ, क्या सबको समझा है? यस और नो? एफिशिएंसी समझा सबको? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सबको समझा। अच्छा, तुम लोगों का कितना स्टेमिना है रे, बिना, बिना टाइम पास के at a stretch full efficiency के साथ कितनी देर पढ़ सकते हो? पांच मिनट, दस मिनट, दो मिनट, कितने मिनट्स में हो तुम? पता तो चले जरा, पता तो चले फुल एफिशिएंसी के साथ। ये देखो अब निकल रही ना सच बात, पांच मिनट, क्या बात है। एक घंटा, एक घंटा तीस मिनट, अच्छा अच्छा अच्छा, बीस मिनट, अरे और क-, और गिरा, और गिरा, हाँ गिरा गिरा, एक मिनट थर्टी सेकेंड्स वगैरह, किसी को कुछ बोलना है थर्टी सेकेंड्स वगैरह ऐसा कुछ बोलना है किसी को? हाँ गिराओ गिराओ उसको, और गिराओ। अरे मजाक चल रहा है <laughs> यहाँ पे, क्या बात है, टू आवर्स, अरे बाप रे, ये अनरियलिस्टिक हो गया। मजाक था, पता है मेरे को, पता है, मजाक था, पता है मेरे को। <laughs> एक घंटा फुल एफिशिएंसी के साथ तो मिनिमम आपको पढ़ना ही है, इतना तो स्टेमिना होना ही चाहिए। गुड, तो ये था Logic आपके U shape का। U shape जो आपको मिलता है उसका ये Logic था। ठीक है, कहानी अभी खत्म नहीं हुई। अपन ने अभी तक रिलेशनशिप्स के बारे में नहीं पढ़ा। रिलेशनशिप्स मतलब वो गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला रिलेशनशिप नहीं, जो अपन ने एवरेज प्रोडक्ट मार्जिनल प्रोडक्ट में जो रिलेशनशिप पढ़ा था ना पिछले चैप्टर में, वही रिलेशनशिप्स यहाँ पे भी एवरेज कॉस्ट और Marginal cost में है, एवरेज कॉस्ट और Marginal cost में। ठीक है, तो रिलेशनशिप्स अपन ये रिवाइज करते हैं और एवरेज कॉस्ट Marginal cost वाले रिलेशनशिप बिल्ड करते हैं, बिल्ड, ठीक है, बिल्ड करते हैं खुद से।
तो ये आपके सामने graphs. अरे देखो देखो, शांति से पहले स्क्रीन पे नजरें रखो, फुल एफिशिएंसी, मैंने बोला ना full efficiency. <clears throat> When AP rises, MP is more than AP. तो जब एपी इंक्रीज हो रहा है तो मार्जिनल प्रोडक्ट उससे ज्यादा इंक्रीज होता है। लेकिन अभी मैं बात कर रहा हूँ कॉस्ट की, प्रोडक्ट्स की बात नहीं कर रहा हूँ, अभी मैं कॉस्ट की बात कर रहा हूँ। तो कॉस्ट में सबसे पहले आपको नजरें रखनी है Marginal cost पे और एवरेज कॉस्ट पे ही। जब Marginal cost और एवरेज, एवरेज कॉस्ट जब बेसिकली गिर रहा है तो Marginal cost उससे नीचे होता है, Marginal cost उससे नीचे होता है। सिंपल Logic, मार्जिनल जो है उसका एवरेज, एवरेज प्रोडक्ट होता है, वैसे यहाँ पे Marginal cost का एवरेज जो होता है वो एवरेज कॉस्ट होता है, ठीक है। तो मार्ज अगर आपको एवरेज को गिराना है तो आपको वैल्यूज को नीचे रखना पड़ेगा उससे। अगर आपको एवरेज को इंक्रीज करवाना है तो मार्जिनल को उससे ज्यादा रखना पड़ेगा, वैल्यूज को उससे ज्यादा रखना पड़ेगा। और ये जब दोनों की मुलाकात होती है, दोनों की मुलाकात जब होती है तो एपी जो होता है वो मैक्सिमम पे होता है, लेकिन यहाँ पे एवरेज कॉस्ट मैक्सिमम पे दिख रही है तुम्हें या मिनिमम पे दिख रही है? ग्राफ देख के बताओ, मैक्सिमम पे है या मिनिमम पे? देखो ग्राफ और बताओ, बताओ बताओ, मैक्सिमम पे है या मिनिमम पे? एनालाइज करो ग्राफ को, सोचो, देखो ग्राफ क्या कहने की कोशिश कर रहा है। बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब। कॉस्ट जो है आपकी एस पे, ये आपकी मिनिमम पे है, मिनिमम। तो जब Marginal cost और एवरेज कॉस्ट इक्वल होते हैं तो एवरेज कॉस्ट आपकी मिनिमम होती है। एवरेज कॉस्ट मिनिमम होती है जब मार्जिनल और एवरेज इक्वल होते हैं। जब एवरेज गिर राइज हो रहा है तो मार्जिनल उससे ज्यादा होना चाहिए, जब एवरेज गिर रहा है तो मार्जिनल उससे कम होना चाहिए। सिंपल सेम Logic, जो यहाँ पे सेम Logic था वही सेम Logic है यहाँ पे, सेम Logic. गुड। तो ये था पूरा शॉर्ट रन की कहानी। शॉर्ट रन एवरेज कॉस्ट इनका नाम था। शॉर्ट रन सारे कॉस्ट थे बेसिकली। क्या सबको, सत्रह बच्चों तुमसे पूछ रहा हूं मैं, क्या सबको समझा है सब कुछ? बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, क्या बात है। तो सबको सब कुछ समझा है। If you have any doubts please feel free to ask. Comments में डाल सकते हैं आप, या माइक ऑन करके बोल सकते हैं, जो भी, ठीक है। गुड।